हेलो दोस्तो आप सभी का मेरी यूटूब चेनल सफर गावका में स्वागत है तो आप देख सकते हैं आज मेरी आंटी हमारी ब्यास से दुद निकालने वाली है तो इस वीडियो में एंट तक बने रहना ताकि आपको भी पता चले कि मेरी आंटी हमारी ब्याच से दुद का ऐसे निकालती है तो आप देख सकते हैं मेरी आंटी ने हमारी ब्याच से दुद निकालना शुरू कर दिया है जो आपको दिखने को मिल जाएगा तो आप देख सकते हैं मेरी आंटी ने अब हमारी प्रेश से दुद निकलना शुरू कर दिया है देरे देरे अब दुद ना भी शुरू हो गया है आप देख सकते हैं बहुत बहुत बहुतरिन तरिके से मेरी आंटी हमारी प्रेश से दुद निकलती है आप देख सकते हैं हमोरे बेस में बड़ी बहीत्री तरीके सह खड़ी हो गई है दुद्दिने के लिए आप देख सकते हैं बेश से दुदिकान बहुत मुश्किल काम होता है जो मिरे आंटी कर रहे हैं अब देख सकते हैं अभी बारिशका मौसम है इसलिए बेश को बाज़ु में किचड आ अब देख सकते हैं इसलिए सावधयन से बेश से दुद निकल आ जाता है ताकि किचर्ड दुद में गीरे नहीं अब बहुत बहतरी न तरीकिस मेरी आंटी हमरी बैच से दुद निकल रही है अब देख सकते हैं हमारे गाव में रूस सुबह और शया में सही गायव और बैचों से दुद निकल देथी जो आपको कई वीडियो आप देख सकते हैं आप अब बहुत बाहतरी तरीकिसे मेरी आंटी हमरी बैच से दुदने का निकल बहुत सही तरीकिसे आप देख सकते हैं वे दूसरी अंगल तरफ नहीं जा रहा है क्योंकि बाइब की चड़ बहुत सारा है इसलिए में दूसरी बाजू नहीं जा सकता हुआ कि आपको एक ही जगह से दिखा पाऊंगों मैं क्योंकि सबी जगह की चड़े अभी बारिज का मौसम है इसलिए आप देख सकते हैं कि सामदे की तरफ भी की चड़े है इसलिए तरीके से खाना खा रही है कि अच्छा मेरी आंटेनी बनाया है देख सकते है कि काने में मस्त हो गई है और दिद्देन देती है काती रहती और दिद्देती रहती है कि माति अन्मीदे कि अपको यह वीडियो पसंद आएगा अगर पसंद आया हो कि शुर्व को लाइक कर दो और हमारी चैनल को प्रेस्ट्राइबर करदो ताकि ऐसे वीडियो आपको दिखने को मिल जाएंगे अमारी चैनल पर रोज सुबह ऐसे वीडियो अप्लोड होते हैं जो आपको दिखने को मिल जाएंगे कि अप्टीक सकते हैं बहुत बाई ताजीक सिमृए अठी हमयर पेसे इंडिन का रही अब तो दिया बाहा जी फग हरी ऑडिक सकते है तो है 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 बहुत बहुत आपकिस मेरी आंटी ने अमरे बेसे दोद्धा दिया है अब वो जा रहा है है खड़ियों के अब देख सकते हैं तो जो में देख अब लिव्यूमे तब तके नमस्कार बयाँ